नमस्कार दोस्तों एस स्पिरिचुल सिक्रेट्स में आपका स्वागत है अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो गंटी का बेल आइकॉन दबा के सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों दिये में फूल का बनना दब तिया चलता है तो फूल दिखाई देता है कभी-कभी थोड़ा टाइम लगता है कभी-कभी वह लगेज बन जाता है जब आप दिया जलाते है तो थोड़ी तेर में ही फूल बनना शुरुआत होता है फूल बनने का मतलब क्या है आप जिस देवता की यानि आप जिस इष्ट देवता की शिवजी हो काली मा हो या बजरंग बली जो भी आपके इष्ट देव हो उनके नाम से अगर आप दिया जलाते है तो उनकी कृपा या आप उनकी पूजा या साधना करते है इसका मतलब है कि वो आपकी साधना से प्रसन्न है और उन्होंने आपकी साधना मान्य कर दी है और उसका फल आपको मिलेगा यह सबूत होता है दिये में फूल अनेक प्रकार के बनते हैं कई आकार भी लेते हैं अगर आप श्यूजी की साधना करते हो और उनके नाम से दिया जलाते हो तो दिये में फूल भी बन जाते हैं कभी-कभी त्रिशूल का आकार भी आ जाता है कभी-कभी नंदी का भी आकार आ जाता है अगर मा लक्षमी से आपको प्रसन्न है तो दिये में बड़े फूल बन जाते है कमल के आकर के भी फूल बन जाते है दिये में फूल बनना बहुत ही लाबदायक है दोस्तो आप इससे खुश हो जाए क्योंकि आप चिज दियोता को पूझ रहे है उस देवताक तक आपकी पूजा पहुच रही है धन्यवाद